चलो सो आगे बढ़ते हैं। लास्ट सेक्शन में अपन ने यहाँ तक कंप्लीट किया था। Now next amendment, apportionment of ITC, जिसमें अपन ने रूल 42, 43 पढ़ा था, जहाँ पे आप इनपुट को अपोर्शन करते हैं। वहां पे टेंशन मतलब कोई बहुत बड़ा अमेंडमेंट नहीं है, बस ये GST 2 को हटा दिया है। तो जहां जहां पे GST 2 वहां पे हटा दिया, बाकी सब एज इट इज है, बाकी कोई फर्क नहीं है। सेम थिंग रूल 43 में भी, सो रूल 42 है या 43, जहां जहां पे, अ, GST 2 उसको हटा दिया है, तो अपन ने जो पढ़ा है वो एज इट इज पढ़ना है, नथिंग टू वरी। सेम यहाँ पे भी ये सेक्शन 41, 42 हटा दिया है, तो अपोर्शन में एज सच कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं, बस जहाँ पे सेक्शन 42 लिखा है 43 उसको हटा दिया है। चलो नाउ अभी Registration चैप्टर में दो छोटे से चेंजेस हुए, ज़्यादा बड़े चेंजेस नहीं है। अ, अपन ने पढ़ा था सेक्शन 22 जो है पर्सन लायबल फॉर Registration, वहाँ पे तीन क्राइटेरिया है, 10 लाख, 20 लाख, 40 लाख, ऐसे तीन क्राइटेरिया है। तो any person who engage in supply of goods service and whose aggregate turnover in financial year does not exceed 40 lakh rupees, मतलब कुछ स्टेट में 40 लाख के बाद Registration लेना है, कुछ स्टेट में 20 लाख एंड कुछ स्टेट में 10 लाख, ठीक है। नाउ एक्सेप्ट, अभी यहाँ पे अमेंडमेंट हुआ है, person liable to take compulsory Registration under section 24, उनके लिए टर्नओवर का क्राइटेरिया अप्लाई नहीं होगा। Person engage in following supply of goods, ice cream, pan masala, edible oils, correct, उनके लिए 40 लाख का लिमिट अप्लाई नहीं होगा। Pan masala, all goods, tobacco and manufacturing of tobacco substitute, correct ना, तो ये भी इसमें अभी ऐड हो चुका है, ठीक है। और ये छोटे, ये एक्चुअली अमेंडमेंट यहाँ पे हुआ है, जो अपने कंपोजिशन स्कीम में देखा ना कि वहां से हट गया तो यहाँ से भी हट गया। सो फ्लाई ऐश ब्रिक और fly ash aggregate with 90% और मोर, तो उसके लिए अभी ये लिमिट अप्लाई होगा, क्योंकि यहाँ से हटा दिया ना। एक्सेप्ट का मतलब क्या है, इनके लिए 40 लाख का लिमिट एप्लीकेबल नहीं है, तो इसमें से जो हट गया मतलब ऑब्वियसली क्या हो गया, यस, तो विथ 90% और मोर है तो पहले नहीं था 40 की लिमिट, पर अभी होगा, तो अभी उनको 40 के बाद ही क्या करना है, Registration लेना है, बाकी तो एज इट इज है। तो एक छोटा सा अमेंडमेंट है। सेक्शन 29 कैंसलेशन ऑफ Registration में भी कुछ अमेंडमेंट नहीं है, उन्होंने रिस्ट्रक्चरिंग किया है। और सेक्शन 29(2 में अपने प्रोविजन पढ़ा था कि जहाँ पे है डिपार्टमेंट खुद आपका नंबर कैंसिल करता है, 29(1 आपने खुद अप्लाई किया है। सेक्शन 29(2 जहाँ पे डिपार्टमेंट आपका नंबर कैंसिल करता है, तो इसमें बस रिस्ट्रक्चरिंग हुआ है, बाकी, अ, ऐसा कुछ अमेंडमेंट नहीं हुआ है। पहला वही है, कि कब कैंसिल होगा। He does not conduct any business from the declare place of business, correct ना। तो जहाँ से अपने प्लेस ऑफ बिजनेस डिक्लेयर किया Registration में, वहाँ से आप बिजनेस नहीं कर रहे। Second, issue invoice without supply of goods service both, हाँ मतलब इनवॉइस दिया है, गुड सर्विस नहीं दिया है, ताकि सामने लोगों को फेक क्रेडिट का मिल जाए। सेक्शन 171 के प्रोविजन वायलेट किए हैं। Rule 10A furnishing bank details, उसके रूल्स अपडेट मतलब फुलफिल नहीं किए। सेक्शन 16 की कंडीशंस फुलफिल नहीं की। सेक्शन 16 में बहुत सारी कंडीशंस है, क्रेडिट मिलना मतलब गुड्स मिलने चाहिए, इनवॉइस मिलना चाहिए, है ना। तो वो 16 में अपन ने बहुत सारे कंडीशंस रखे थे, वो फुलफिल नहीं हुए। ये भी सेम ही है। आप अगर आप नॉर्मल स्कीम में हो, आपने 6 मंथ के कंटिन्यूस रिटर्न फाइल नहीं किए, अगर आप क्वार्टर रिटर्न फाइल नहीं किए फॉर दो टैक्स पीरियड के, या रिटर्न फाइल नहीं किया है, तो ये सेम ही है, बस रिस्ट्रक्चरिंग हुआ है। अपन ने क्या पढ़ा था कि नॉर्मल जो स्कीम में है उन्होंने 6 मंथ के रिटर्न फाइल नहीं किया, ठीक है। देन क्वार्टरली अगर आप रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो 2 क्वार्टर के रिटर्न फाइल नहीं किए। तीसरा, एंड अगर आप कंपोजिशन लेवी में हो तो कंपोजिशन लेवी में साल खत्म होने के बाद 30 तारीख को फाइल होता है रिटर्न, उसके बाद 3 मंथ्स में अंदर रिटर्न फाइल नहीं किया, करेक्ट ना। सो वैसा है, ठीक है। सो 3 दिए, मतलब जो मंथली है उसके लिए 6 मंथ कंटिन्यूसली रिटर्न फाइल नहीं किया, क्वार्टरली उनके लिए 2 क्वार्टर्स, एंड जो कंपोजिशन स्कीम में ईयरली है उनके लिए 3 मंथ्स का समय एक्स्ट्रा दिया है। सो 30 अप्रैल के बाद 3 मंथ्स में अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं किया तो आपका नंबर कैंसिल किया जाएगा। तो मंथली, क्वार्टरली, ईयरली। तो ये बस रिस्ट्रक्चरिंग हुआ है, एज सच कुछ अमेंडमेंट नहीं है। हम्म। अब इसमें सस्पेंशन ऑफ Registration, अभी पहले सस्पेंशन होता है क्या वो देखते हैं। छोटा सा अमेंडमेंट है, एकदम मामूली अमेंडमेंट है, नथिंग टू वरी। सस्पेंशन का मतलब है मैंने Registration के लिए अप्लाई किया, अप्लाई करने के बाद जब तक वो कैंसिल नहीं होता है उसका जो पीरियड आप उसको सस्पेंशन बोलते हैं। तो ड्यूरिंग सस्पेंशन अपन कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते GST का, because we have already applied for Registration, है ना। तो देखो अब इसमें क्या अमेंडमेंट हुआ है, बस लास्ट लाइन में अमेंडमेंट हुआ है कि आपका जो सस्पेंशन का ऑर्डर है वो रिवोक किया जाएगा।
क्या बोला है? The suspension of registration under rule 122A shall be deemed to be revoked upon completion of proceeding by proper officer under rule 22, and such revocation shall be effective from the date on which suspension had came into effect. मतलब जिस दिन आपका नंबर सस्पेंड किया था वहां से वो कैंसिल भी किया जाएगा, बट रिवोक कैंसिल कब होगा? लास्ट लाइन में दिया है, अगर आपने सब पेंडिंग रिटर्न्स फाइल कर दिए, अगर करेक्ट ना, अगर आपने आपके पेंडिंग रिटर्न्स क्या कर दिए, फाइल कर दिए, तो वो आपका नंबर जो सस्पेंशन था वो उठाया जाएगा। सस्पेंशन कहाँ से उठाया जाएगा? जिस दिन केम इनटू इफेक्ट, जिस दिन वो सस्पेंड हुआ वहां से वो रिवोक किया जाएगा। तो इन सिंपल वर्ड्स इतना ध्यान में रखना कि ड्यूरिंग सस्पेंशन पीरियड अगर आपने सभी रिटर्न्स भर दिए तो आपका सस्पेंशन हटाया जाएगा, मतलब नंबर वापस दिया जाएगा। So these are the small amendments as such, कुछ बहुत भारी अमेंडमेंट नहीं है। नाउ गाइस एग्जम्पशन में बहुत सारे अमेंडमेंट्स हुए, बहुत अच्छे से पढ़ना है। सो एग्जम्पशन चैप्टर में बहुत अच्छे अच्छे अमेंडमेंट्स हुए, देखो क्या है। Exemption From GST, पहला, पहला है एंट्री नंबर 74, जिसको हम बोलते हैं हेल्थ केयर। हेल्थ केयर में अपन ने क्या पढ़ा था? Health care service by clinical establishment and authorised medical practitioner and paramedicine, correct ना। सो ये लोग जो सर्विस देते हैं है ना, उस पर GST नहीं आएगा। बट ये सर्विस कौन सा होना चाहिए? हेल्थ केयर का होना चाहिए एंड ये इन लोगों ने देना चाहिए। हम्म, तो भी एक अमेंडमेंट हुआ है। Provide that nothing contained in this entry shall apply to service provided by clinical establishment by way of providing room other than intensive care unit, critical care unit, intensive cardiac care unit, neonatal intensive unit and NICU. So ICU, CCU, ICCU and NICU. आप इसके डिटेल में मत जाओ, आपने को डॉक्टर नहीं बनना है। Charges exceeding 5000 per day to person receiving health care service. मतलब क्या बोला है कि रूम के चार्जेस अगर 5000 के ऊपर है तो उस पर GST आएगा, लेकिन ये रूम में ये चार रूम कवर नहीं होंगे, क्योंकि जो बंदा ऑलरेडी आईसीयू में है and is already struggling with his health, his family is struggling, and उसके ऊपर आप वापस GST लगाएंगे तो गलत होगा। तो ये जो चार नाम लिए मैंने, आईसीयू, सीसीयू, आईसीसीयू एंड एनआईसीयू, यहाँ पर रेंट 5000 के ऊपर है तो भी GST नहीं आएगा, लेकिन आपका ट्रीटमेंट होने के बाद आपको नॉर्मल रूम में शिफ्ट कर देना, ओके, तो वहां पे 5 के ऊपर है तो GST आएगा। बाकी, बाकी तो कोई अमेंडमेंट नहीं है। मीनिंग ऑफ हेल्थ केयर क्या आपको पता है? हेल्थ केयर का मतलब क्या है? अच्छा, पॉइंट बी में क्या था? एम्बुलेंस का सर्विस। अच्छा, एम्बुलेंस का यहाँ पे भी है, तो ambulance service provide by clinical establishment भी एग्जेम्प्ट है, and other than clinical establishment ने क्लास में कहा था कोई ट्रस्ट है या कोई कॉर्पोरेटर है जो खुद के नाम से एम्बुलेंस चला रहा है। पुणे में भी है टेम्पल दगड़ूशेठ हलवाई, उन, उसका भी ट्रस्ट, उस ट्रस्ट का भी एम्बुलेंस है। They also take some money, but बहुत कम लेते हैं, तो नो GST ऑन दैट।
अच्छा, now what is meaning of health care service आपको पता ही है, diagnosis, treatment, care for injury, deformity, abnormality, pregnancy in the recognized medicine of yoga. इसमें ट्रांसपोर्टेशन भी इंक्लूड है पेशेंट का इन अ क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट। तो ये एम्बुलेंस कौन सा है? जो हॉस्पिटल का है। एंड क्या इंक्लूड नहीं है? Hair transplant, cosmetic plastic surgery include नहीं है, but except when undertaken to restore और to reconstruct anatomy और फंक्शंस ऑफ बॉडी अफेक्टेड, तो ये वाला कवर्ड है। तो normally hair transplant, cosmetic plastic surgery covered नहीं है, बट कौन सा वाला कवर्ड है? ये वाला जो as a part of injury है, ठीक है। तो ये था अमेंडमेंट 5000 का, बस बाकी कोई मैंने जैसे एक रिवीजन लिया आपको समझाने के लिए। Now 73 preservation of stem cell, service provided by cord blood bank by way of preservation of stem cell और इन द सर्विस इन, हाँ, मतलब अपन ने पढ़ा था कि जब बच्चा बॉर्न होता है, is connect to its mom, उसको नाल बोलते हैं, तो वो जो मॉम से कनेक्ट होता है उसको प्रिजर्व किया जाता है फॉर फ्यूचर यूज, ठीक है। तो उस पर पहले GST नहीं था, लेकिन उस प्रिजर्वेशन के चार्जेस होते हैं कि 25 साल 50 साल आपको कितने साल उसको स्टोर करना है, तो उस पर GST आएगा अभी। देन 75 में ट्रीटमेंट और disposal of biomedical waste, service provided by way of operator of common biomedical waste in a treatment facility to clinical establishment by way of treatment or disposal of a biomedical waste or process essential thereto. मतलब अपन ने पढ़ा था कि हॉस्पिटल में जब भी ट्रीटमेंट होता है, जैसे ऑपरेशन में जो भी, अ, यूज हुआ है, जैसे दवाई यूज होती है, है ना, वहाँ पे ब्लड बहुत सारा ये होता है, केमिकल यूज किए जाते हैं ऑपरेशन के लिए, पता नहीं क्या क्या चीज़ें यूज होती है, तो वो, वो सबको प्रॉपर तरह से डिस्पोज ऑफ किया जाता है। तो ये बाहर से एजेंसी आके इसको डिस्पोज ऑफ करती है, बाहर ये किधर भी ऐसे फेंकते नहीं हम, उससे नया वायरस ना पैदा हो जाए, करेक्ट ना। सो इनके सर्विस पे पहले GST नहीं था, अभी इनके हर एक सर्विस पे क्या आएगा, GST आएगा। तो हेल्थ केयर में काफी सारे अमेंडमेंट्स आ गए, तो ये जो पहले एग्जाम था पूरा टैक्सेबल हो गया, पूरा क्या हो गया, टैक्सेबल हो गया। Next, exemption related to agriculture sector. तो entry number 54, service by way of fumigation in a warehouse. हाँ, अभी देखो, अभी एग्रीकल्चर सेक्टर में भी है जो अपन ने पढ़ा था, उसमें, उसमें भी फ्यूमिगेशन है, ये वेयर हाउस वाला टैक्सेबल कर दिया, लेकिन एट एन एग्रीकल्चर फार्म है तो एग्जेम्प्ट है। तो ये नंबर 54 है, एग्रीकल्चर का पहला एंट्री चेक करना अपने नोट्स में, तो उसमें भी फ्यूमिगेशन है, बट उन दोनों में फर्क है। आप एक बार चेक कर लो, उन दोनों में क्या है, फर्क है। <coughs> तो फ्यूमिगेशन तो वेयर हाउस में तो उसको GST नहीं आएगा, है ना, वेयर हाउस में हो रहा है तो GST भी आएगा। पहले आप देखना एग्जाम, अब इस पे GST आएगा, छोटा सा अमेंडमेंट है, तो एग्जाम में पूछ सकते हैं अभी।
देन अभी देखो एंट्री नंबर 53 ए ये भी ओमिट कर दिया, दो जगह पे था ना वो, मैंने आपको कहा था कि वो 54 में भी और उसका एक अलग एंट्री भी था, तो दोनों जगह से उसको क्या कर दिया, हटा दिया। ना 24 बी में देखो क्या है, स्टोरेज और warehousing of pulses, service by of storage warehouse of pulses, इसमें देखो क्या क्या चेंजेस किए गए, इसमें ये थोड़े चेंजेस किए गए, फ्रूट्स वेजिटेबल सीरियल्स ये सब ऐड किया गया है। तो ये खाली पहले पल्सेस के लिए था, अभी बाद में इसको क्या कर दिया, चेंज करके इसमें चेंजेस किए गए, तो ये जस्ट रिस्ट्रक्चर हुआ है, इसको पुराने साथ कंपेयर कर लेना एक बार, दैट्स इट, बाकी इसमें कुछ बहुत बड़ा चेंज नहीं हुआ। तो इस तो अभी 24 में इनको एग्जम्पशन मिलेगा, बाकी सब टैक्सेबल होंगे। Exemption related to sports sector ये कुछ काम का नहीं है। एंट्री मतलब ये सिंपल है, अपन ने पढ़ा था कि वुमन वर्ल्ड कप जो हुआ था फीफा का अंडर 17 2020 में, तो उस पर जो टिकट था service by way of right to admission to event organise by FIFA, वो एग्जाम था। ये 2020 का था। अभी उन्होंने बोला कि वेन एवर शेड्यूल, मतलब आगे कब जब शेड्यूल होगा तो भी क्या रहेगा, एग्जाम रहेगा, तो कुछ काम का नहीं है। हाँ, नाउ ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर, इसमें अमेंडमेंट हुआ है, अच्छा अमेंडमेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। एंट्री नंबर 50, तो अमेंडमेंट क्या हुआ है, ये अपन ने पढ़ा था क्लास में, इसमें बस इकोनॉमिक क्लास ऐड हुआ है। तो पहले क्या था, बाय एयर अगर आप जा रहे हैं, ये जो स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट्स है, यहाँ से कहीं पे जा रहे हो या कहीं से यहाँ पे जा रहे हो तो एग्जाम था। अभी एग्जामिनेशन खाली उन्हीं को मिलेगा जो इकोनॉमिक क्लास से सफर कर रहे हैं। तो अगर आप इन स्टेट में जा रहे हैं बाय बिजनेस क्लास है ना, या कोई और क्लास रहेगा other than economic class, okay, तो उसमें अभी GST आएगा। तो earlier it was by air था, तो अर्लियर बिजनेस क्लास हो या इकोनॉमिक क्लास, सब में गवर्नमेंट ने एग्जाम्पशन दिया था। अभी गवर्नमेंट ने बोला कि नहीं, सब में एग्जाम्पशन नहीं रहेगा, इकोनॉमिक क्लास है तो एग्जाम्पशन रहेगा। बाकी ये तो सेम है, इसमें कुछ अमेंडमेंट नहीं है। Now entry number 21, transportation by railway vessel and GTA, correct ना। सो रेलवे एंड वेसल के लिए एक एग्जाम्पशन था, रेलवे इक्विपमेंट एंड मटेरियल अगर आप लेके जाते हैं तो एग्जाम्प्ट होगा। अब इसको हटा दिया है, अब इसको क्या कर दिया, हटा दिया। तो रेलवे इक्विपमेंट अगर अभी जाएँगे बाय रेलवे एंड वेसल, पहले एग्जाम था, अभी उस पर GST आएगा, ओके। तो अब इसमें इतने एग्जाम बचेंगे, इसमें मैंने रेलवे इक्विपमेंट हटा दिया है। तो अपने लिस्ट में से क्या करना है, अपने को रेलवे का जो ये है इक्विपमेंट है उसको हटा देना है, बाकी सब सेम ही है। इज दिस क्लियर? तो ये बस आप अगर पॉसिबल है तो आप भी कट कर दो, मतलब आपके लिए बाद में कंफ्यूजन नहीं रहेगा। सो इसमें से रेलवे इक्विपमेंट मैंने हटा दिया है, बाकी लिस्ट एज इट इज है।
Now entry number 21, now ये बहुत बड़ा अमेंडमेंट हुआ है। अ, अगर आपको याद है तो सर्विस प्रोवाइड बाय जीटी अपन ने पढ़ा था कि अगर मैंने, अगर मैंने पूरा ट्रक बुक किया है एंड ट्रक का पूरा ट्रक सिंगल कैरेज मैंने बुक किया है, अप टू 1500 तो GST नहीं आएगा, 1500 के ऊपर तो GST आएगा। Goods where consideration charge for the transportation of goods on a consignment in a single carriage, 1500 से कम है पूरा ट्रक का किराया तो कम है तो एग्जाम था, 1600 है तो टैक्सेबल था। अभी उसको हटा दिया गया, मतलब अभी ट्रक का किराया कितना भी हो, 200 रुपये भी होगा तो भी GST आएगा। एंड यहाँ से 750 को हटा दिया है, है ना। तो ऊपर मैंने पूरा ट्रक बुक किया, यहाँ पे पूरा ट्रक नहीं बुक किया, मैंने 4-5 पार्सल दिए, तो पहले 4-5 पार्सल में से जिस पार्सल का रेट 750 कम था वो एग्जाम था, 750 के ऊपर टैक्सेबल था। अभी ये दोनों हटा दिया, तो अभी 1500 750 का एग्जाम्पशन क्लेम नहीं करना है। जितना भी जीटीए का किराया है एंड वेर एवर टैक्सेबल, ऑब्वियसली जहाँ पे एग्जाम्पशन है वहाँ पे टैक्सेबल नहीं होगा, जहाँ जहाँ पे टैक्सेबल है वहाँ पे पूरा टैक्सेबल होगा अभी। Then now entry number 12, residential dwelling. Guys this is very important, ये मैंने आरसीएम में बहुत डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है और मैंने आरसीएम में भी कहा था लास्ट लेक्चर में कि एग्जाम्पशन में भी है। तो renting of residential dwelling, service by way of renting of residential dwelling for use as a residence, ये पहले भी था, except where residential dwelling is rented to register person. Sorry, तो इस पे अभी GST आएगा। तो रेसिडेंशियल ड्वेलिंग मैंने अगर रजिस्टर पर्सन को लेट आउट किया and that too for business purpose, not for personal purpose, business purpose है तो GST आएगा। ठीक है, तो ये इसका डायग्राम आप आरसीएम में देख लो, अपन ने बहुत डिटेल में किया है। देन एंट्री नंबर 14 में एक अमेंडमेंट हुआ है, रेंटिंग ऑफ होटल में जो पहले था अपन ने पढ़ा था कि वैल्यू 1000 तक है, अगर जो आपने पैसा दिया है वो अगर 1000 रुपए तक है तो GST नहीं आता था, 1200 है तो पूरा 1200 पे GST आता था। अभी गवर्नमेंट ने हटा दिया है। तो अभी गवर्नमेंट ने क्या बोला है कि जिस होटल का रेंट 1000 से भी कम हो, 700 800 सब पे GST आएगा, पूरे पे GST आएगा। सो अब इसके आगे कोई एग्जम्पशन नहीं मिलेगा, जिस होटल का किराया 1000 से भी कम है उस पर भी GST आएगा। नेक्स्ट ना exemption related to entertainment sector, बहुत ही बढ़िया अमेंडमेंट हुआ है। एंट्री नंबर 80 आप चेक कर सकते हैं। Service by way of training and coaching in recreational activity. तो सर्विस बाय वे ऑफ ट्रेनिंग और coaching in recreational activity related to art and culture. तो पहले क्या था, आर्ट एंड कल्चर के अगर आप कोई भी ट्रेनिंग कोचिंग कर रहे तो पूरा एग्जाम था। तो लोग क्या करते थे, बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म करके लोगों से पैसे लेके एग्जम्पशन क्लेम करते थे, बट अभी गवर्नमेंट ने उसको रिस्ट्रिक्ट कर दिया, ये बेनिफिट खाली इंडिविजुअल के लिए है। तो एज ए इंडिविजुअल मैं अगर ट्रेनिंग दे रहा हूँ एंड कोचिंग कर रहा हूँ, कौन सा आर्ट एंड कल्चर का, पहले इंडिविजुअल वर्ड नहीं था, तो बड़े बड़े एकेडमीज क्या करते थे, पैसा लेते थे और GST नहीं भरते थे क्योंकि वो एग्जाम था। तो गवर्नमेंट ने बोला कि नहीं, अभी हम एग्जाम्पशन खाली इंडिविजुअल को देना चाहते हैं। तो रिक्रिएशन एक्टिविटी का अगर कोचिंग कोई इंडिविजुअल नाम पे कर रहा है तो GST नहीं आएगा। अगर उसने कुछ कंपनी फॉर्म कर दिया है, एकेडमी फॉर्म कर दिया है अदर देन इंडिविजुअल, तो फिर उस पर GST आएगा। नेक्स्ट एंट्री नंबर 26, अगेन बहुत बड़े अमेंडमेंट हुआ है। सो क्या अमेंडमेंट हुआ है? Service by way of RBI. पहले अपन ने पढ़ा था कि टू आरबीआई है तो टैक्सेबल था एक्सेप्ट वो फॉरेन एक्सचेंज का, एंड बाय आरबीआई पूरा एग्जाम था। अभी ये बाय हटा दिया है, मतलब अगर आरबीआई किसी को भी सर्विस दे रहा है तो अभी उस पर GST आएगा। मतलब गवर्नमेंट अभी आरबीआई को नहीं छोड़ रही है, फाइनेंस मिनिस्टर है ना। तो आई थिंक सीतारमन मैडम नाराज हो गए सबसे, सब एग्जाम्पशन हटा रहे, सब जगह पे टैक्स ला रहे हैं। Now entry number 6, very important guys, IMP mark करो। सर्विस प्रोवाइडेड बाय गवर्नमेंट। अपन ने पढ़ा था कि गवर्नमेंट जो भी सर्विस देता है उस पर GST नहीं आएगा एक्सेप्ट, उसमें याद करो ये चार सर्विसेज थी। पहली थी डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट, दूसरी in relation to aircraft vessel, तीसरा transportation of goods and passenger and other than A to C. तो बी सी डी में कोई अमेंडमेंट नहीं है। ये अमेंडमेंट मैं आपको ऑलरेडी रिवर्स चार्ज में पढ़ा चुका हूं। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की जो चार सर्विसेज थी इसको कट किया गया। अब इसको कट किया मतलब क्या हो गया? सी पहले क्या था, ये चार सर्विस टैक्सेबल थी, ये चार सर्विस क्या थे, टैक्सेबल थे अंडर फॉरवर्ड चार्ज, एंड बाकी सब तो एग्जेम्प्ट थे। अब इसको हटा दिया मतलब क्या किया गवर्नमेंट ने, ऐसे नहीं कि एग्जेम्प्ट कर दिया, इसको यहां से हटा दिया। तो अभी ये सभी फॉरवर्ड, ये चारों टैक्सेबल हो जाएंगी। तो सब पहले भी टैक्सेबल थी, बताओ फर्क क्या है फिर? पहले क्या था, सी पहले ये भी चारों टैक्सेबल थी, बट पहले ये चार ही टैक्सेबल थी, एंड अभी इसको हटा दिया मतलब अभी सभी टैक्सेबल हो गए। एंड एक नया लाया उन्होंने सर्विस, ये 24 सी नया इंसर्ट किया है। बस डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के अभी ये चार सर्विस एग्जेम्प्ट रहेंगे, ये चार हटा दिया तो ये पहले भी टैक्सेबल था, आज भी टैक्सेबल है। तो ये खाली फर्क नहीं समझेगा सर हटाया क्यों, तो ये तो पहले भी टैक्सेबल था। काफी लोगों को लगता है कि हटाने के बाद ये एग्जेम्प्ट होगा, एग्जेम्प्ट नहीं होगा, ये वाला एग्जेम्प्ट होगा। तो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के भी चार सर्विस एग्जेम्प्ट होंगे, post card, inland letter, book post and ordinary post. ये चार छोड़ के बाकी जो भी सर्विसेज है वो सब टैक्सेबल है, एंड वो सब करने के लिए इन चारों से हटाया गया। अगर ये चार नहीं हटाते तो क्या होता, ये चार एग्जेम्पशन लिख दिया, ये चार टैक्सेबल लिख दिया, बाकी के सर्विसेज का क्या कंफ्यूजन क्रिएट होता, तो कंफ्यूजन को हटाने के लिए गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट किया। तो अभी आपको क्या ध्यान रखना है कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की ये चार services, post card, inland letter, book post, ordinary post, ये चार सर्विसेज एग्जेम्प्ट है, बाकी ये सभी सर्विसेज पे टैक्स आएगा। ये चार तो पहले से थी, बाकी और भी कोई सर्विसेज है, और भी कोई सर्विसेज है, इन सब पे फॉरवर्ड चार्ज पे टैक्स आएगा। सब पे कहाँ पे आएगा? फॉरवर्ड चार्ज पे टैक्स आएगा। देन एंट्री नंबर सेवन, अभी लॉजिकल अमेंडमेंट है। Service provided by government to business entity where turnover is less than 20 lakhs, where turnover is less than 20 lakhs, मतलब क्या बताओ? <clears throat> सेम यहां से हट गया, अमेंडमेंट नहीं है, बस उतना ही है। सी लॉजिक लगाओ, ये जहां जहां पे आपको दिखेगा ना आगे सब जगह से हट गया वो। तो जब गवर्नमेंट बिजनेस एंटिटी को सर्विस देती है तो क्या था अमेंडमेंट, क्या था प्रोविजन? जिस बिजनेस एंटिटी का टर्नओवर 20 लाख से कम है उसमें एग्जेम्प्ट है, उसमें क्या है, एग्जेम्प्ट है, बराबर ना, ठीक है ना। हाँ, बट ये इनके लिए अप्लाई नहीं था। मतलब अगर ये सर्विसेज बिजनेस एंटिटी को जा रही है, कौन सी, ये चार, एक दो है ना, इन दोनों सर्विस बिजनेस एंटिटी को जा रही है, है ना। Then in relation to vessel transportation, ये इनके लिए 20 लाख का लिमिट अप्लाई नहीं होगा, ये पहले भी था। तो अमेंडमेंट क्या हुआ है, अमेंडमेंट को इसमें से चार से हटा दिया। ये हटाया मतलब मैंने क्या कहा, ये सब पहले भी फॉरवर्ड चार्ज में थे, अभी भी फॉरवर्ड चार्ज में, बस ऊपर मैंने लॉजिक बता दिया है कि गवर्नमेंट को इन चार को ही एग्जेम्प्ट करना है, बाकी सबको टैक्सेबल करना है। अगर इतना लिखेंगे तो क्या लगता है कि यही टैक्सेबल है, तो इसको गवर्नमेंट ने हटा दिया, मतलब एग्जाम क्या ऐसे नहीं, अभी ये ये तो पहले भी टैक्सेबल था, बाकी सभी भी टैक्सेबल है आज, तो ये छोड़ के सभी टैक्सेबल है। तो सिमिलर अमेंडमेंट यहाँ पे हुआ है, यहाँ पे नहीं, आगे जहां जहां पे आपको ये चार दिखेगा सब जगह पे कट करना है। Same serial number 9, service provided by government where concentration less than 5000, अपन ने पढ़ा था और मैंने आपको क्लास में बताया था कि तीनों कनेक्टेड है, ये और ये entry number 7 and 9 connected है। 7 में क्या बोला है, जिस बिजनेस एंटिटी का टर्नओवर 20 लाख के ऊपर है उस पर टैक्स आएगा, और 9 में क्या बोला है, उसमें टैक्स तभी आएगा जब 5000 के ऊपर है। मैंने क्लास में बताया था कि अगर बिजनेस एंटिटी को सर्विस दे रही है 5000 से कम है तो एग्जेम्प्ट ही है, 5000 के ऊपर है एंड सामने वाले का टर्नओवर 20 लाख के ऊपर है तो बिजनेस एंटिटी को टैक्स देना है। तो बस इसमें से भी इसको हटा दिया है, इसमें से भी क्या दिया, हटा दिया। तो गवर्नमेंट, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट, यूनिटरी, लोकल अथॉरिटी, उनकी सर्विसेज अगर बिजनेस एंटिटी को जा रही है तो अप टू 5000 एग्जेम्प्ट है, 5000 के ऊपर टैक्सेबल है। <coughs> बट कौन से, कौन से बिजनेस एंटिटी को बोलो, कौन से बिजनेस एंटिटी को जिसका टर्नओवर 20 लाख से <coughs> जिसका टर्नओवर 20 लाख से ज्यादा है उसी के लिए टैक्सेबल है। तो बस इसमें से इसको कट करना है, तो बाकी इसमें नया कुछ नहीं, बस इसको कट करना है। Same entry number 8, service provide by government to government, इसमें भी इसको हटा दिया है, इससे भी क्या करना है, इसको हटा दिया। तो इसमें बाकी नया पढ़ने को कुछ भी नहीं है, नया पढ़ने को कुछ भी नहीं है। Next entry number 47A, service supplied by food safety and standard authority of India FSSAI। जब भी आप फूड रेस्टोरेंट का बिजनेस करते हैं तो आपको ये लाइसेंस लेना पड़ता है। तो पहले लाइसेंस फीस के ऊपर GST लगता था, अब इसको भी हटा गया, तो ये जो आप लाइसेंस लेंगे इस पर भी GST आएगा, है ना। तो जो भी सर्विस देते थे उस पर GST आएगा। Then 52A tour operator service, अभी ये बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है। अपन ने पढ़ा था कि कोई बाहर का बंदा है जिसको इंडिया में टूर ऑपरेटर उसने इंडिया के बाहर भेजा तो उसके चार्जेस पे GST नहीं आता था, बराबर कि नहीं? ये अपन ने पढ़ा था कि टूर ऑपरेटर अगर किसी फॉरेनर को सर्विस दे रहा है जो इंडिया के बाहर जा रहा है तो उस पर GST नहीं आता था, याद है क्या अपन ने पढ़ा था? अब इसमें थोड़ा गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट कर दिया है। जस्ट एक मिनट, जस्ट 1 मिनट, एक मैं चेक कर लेता हूँ, ठीक है। चलो नाउ, तो टूर ऑपरेटर अगर किसको सर्विस देता था, फॉरेन टूरिस्ट को अगर सर्विस देता था in relation to tour conducted outside India, तो उस पर GST नहीं आएगा। अभी एक नया नोटिफिकेशन है 52A, देखो उसमें क्या बोला है, the tour operator service which is partly perform in India and partly perform outside India supplied by tour operator foreign tourist. हाँ, अभी देखो अपन ने क्या पढ़ा था, फॉरेन टूरिस्ट को दी जाने सर्विस एग्जेम्प्ट है, बट कब, इंडिया के बाहर। अभी ऐसा देखा कि वो इंडिया में भी सर्विस दे रहे तो क्या करना है, ऐसा देखा गया कि सर्विस इंडिया में भी कर रहे हैं। देखो प्रोवाइजो 1 क्या बोलता है, to the extent the value of tour operator service which is perform outside India, तो एग्जम्पशन उतना ही मिलेगा जितना इंडिया के बाहर हुआ है। तो अब ये प्रोपोर्शन कैसे निकालना है ये मैं पढ़ाने वाला हूँ। Provide that the value of tour operator service perform outside India shall be such proportion of the total consideration charge for the entire tour which is equal to the proportion of To equal to the proportion which the number of days for which tour is performed outside India has to the total number of days comparison of tour. मतलब पहला क्या देखा जाएगा कि टोटल टूर उसका 15 दिन का है, उसने इंडिया के बाहर कितना सर्विस, अ, कितना टूर किया। लेट्स से 15 दिन में से आप 5 दिन इंडिया के बाहर थे, एज्यूम करो आपका टूर पैकेज 1.5 लाख का है, तो 15 दिन से 5 दिन बाहर थे, मतलब प्रोपोर्शनेट आप निकाल सकते हैं कि 15 दिन का खर्चा 1.5 लाख, तो 5 दिन का कितना प्रोपोर्शनेट, ये बोला ना। तो जो भी कंसेशन चार्ज हुआ है वो नंबर ऑफ डेज के बेसिस पे डिवाइड करो, और 50% of total concession charge for the entire tour, entire tour का 50% विच एवर इज लेस लेना है, विच एवर क्या लेना है, लेस। मैं एग्जांपल बताता हूँ। लेट्स से आपका टूर है 15 डेज का, जिसका कॉस्ट है 1.5 लाख रुपया, ठीक है, इसमें से 5 डेज आउटसाइड इंडिया है एंड 10 डेज इन इंडिया है। तो ये आ गया सॉल्यूशन। देखो कैसे करेंगे, उन्होंने क्या बोला है, पहले नंबर ऑफ डेज पे करो, तो पहला क्या होगा, 1.5 लाख रुपए खर्चा किया ना, सो 1,50,000 इंटू फाइव बाई फिफ्टीन, टोटल 15 दिन का टूर है ना, तो ये कितना आएगा 50,000, या फिर 50% ऑफ 1,50,000, टोटल टूर का खर्चा 1.5 लाख रुपए, उसका 50% 75,000, whichever is less, that is 50,000 क्या होगा, एग्जेम्प्ट होगा, है ना। देखो क्या बोला उन्होंने, मतलब ये आउटसाइड इंडिया मानेंगे ना, this is the value of tour outside India, so इसको माना जाएगा value of tour outside India, तो उतना एग्जेम्प्ट होगा, बाकी का टैक्सेबल होगा। ये पहला पार्ट, ये है प्रोवाइजो 1, लिख लो आप, ये है पहला प्रोवाइजो, ठीक है।
चलो दूसरा देखो क्या लिखा है, provide that that in making above calculation any duration of time equal to or exceeding 12 hours shall be treated as one day. हाँ, अभी ऐसा हो सकता है ना कि अभी मैंने एक प्रॉपर एग्जांपल लिया, 5 दिन 10 दिन, अभी 4 डेज एंड 20 आवर्स रहेगा तो 4 डेज एंड 20 आवर्स, बाद में वो फिर इंडिया में आ गया क्योंकि फ्लाइट से आएगा फ्लाइट से जाएगा, तो हो सकता है कि वो number of days exact match ना हो, तो फिर वो पूरा दिन लेना है। एंड लेस देन 12 आवर्स है तो हाफ डे लेना है, मतलब 4 आवर्स एंड 11, 4 डेज 11 आवर्स है तो अपन लेंगे 4.5 days, and 4 hours 13, 4 days 13 hours है तो अपन लेंगे 5 days, 4 days and 11 hours तो आप लो 4, 4 डेज एंड 16 आवर्स आप लो 5, है ना। तो लेस देन 12 है तो हाफ डेज लेना है, तो 4 आवर्स एंड 11 डेज है तो 4.5 डेज लो इंडिया में, बाकी बाहर या whatever it is. And 4 days and 16 hours है तो प्रॉपरली पूरा 5 लेना है, ठीक है। देन अभी फॉरेन टूरिस्ट का डिफिनेशन दिया है, एकदम सिंपल है वो। Person means not a normally residing in India who enter into India for stay not more than 6 month for legitimate non immigrant purpose. As a tourist आया, वो घूमने आया है, मैक्सिमम 6 महीने इंडिया में रहेगा, वापस जाएगा, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल दिया है, a tour operator provide tour operator service to foreign tourist as below. पहला 3 days in India, 2 days in Nepal, concession charge for entire tourist 1 lakh rupees, तो 1 लाख रुपए चार्ज किया है। तो अभी देखो यहाँ पे 2 दिन नेपाल में है और 3 दिन इंडिया में है, 2 दिन इंडिया, दो, हाँ, तो क्या रेशियो होगा? पहला दो ऑप्शन है, एक नंबर ऑफ डेज के हिसाब से करो, सो टू बाय फाइव करेंगे तो 40,000 आएगा, 1 लाख का टू बाय फाइव, या फिर 50% ऑफ 1 लाख विच इज 50,000, तो विच एवर इज लेस, तो, तो बोलो 40,000 और 50,000 <coughs> इसमें से छोटा कौन सा है? 40,000 छोटा है, तो टैक्सेबल वैल्यू कितना आ गया? 60,000 आ गया। टैक्सेबल वैल्यू कितना आ गया? 60,000 हो गया, क्योंकि 40,000 का एग्जाम्पशन मिलेगा। दूसरा 3 days in India and two, two days in India and 3 nights in Nepal, उल्टा हो गया अभी, तो नेपाल का थ्री बाई फाइव होगा, सो 1 लाख का थ्री बाई फाइव साढ़े चार होगा, और 50,000 विच इज लेस, तो 50,000 एग्जाम्प्ट होगा एंड 50,000 टैक्सेबल होगा। तीसरा 2.5 days in India एंड यहाँ पे लिखो 3.5 days in Nepal, 3 days in Nepal sorry, है ना। सो ढाई दिन इंडिया में था एंड 3 दिन नेपाल में था। सो अभी टोटल हो गया साढ़े पाँच, क्योंकि ढाई और तीन साढ़े पाँच, तो बस यहाँ पे साढ़े पाँच होगा। तो एक लाख three into five point five, five divide by five point five और एक लाख का fifty percent which ever is less, है ना। तो एक lakh into three upon five point five और एक लाख का फिफ्टी परसेंट, तो टैक्स कितना होगा, पचास हजार होगा, एग्जेम्प्ट पचास होगा। तो ये बहुत सिंपल कैलकुलेशन है, इसके हिसाब से होगा, ठीक है। चलो आगे, सर्विस प्रोवाइड टू गवर्नमेंट, ये हटा दिया गया है। GST नेटवर्क जो गवर्नमेंट को सर्विस देता था, अपन ने पढ़ा था, <coughs> इस पे GST नहीं आता था, बट अभी इस पे GST आएगा। Then insurance regulatory development authority of India, पहले इस पे एग्जाम था, अभी ये जो सर्विस देंगे इंश्योरेंस कंपनी को, इनको जो पैसा मिलेगा उस पर भी GST आएगा। देन सेबी, सेबी के सर्विस पे भी GST नहीं था, लेकिन अभी सेबी जो भी सर्विस देगा उस पे GST आएगा। स्लॉटरिंग ऑफ एनिमल, इस पे पहले नहीं था, आई डोंट नो क्यों नहीं था, बट अभी इसको हटा दिया है। So now slaughtering of animal पे अभी जो भी चार्ज लेंगे उस पे GST आएगा, ठीक है। एंड ये एक था, ये भी हटा दिया। Service receive by RBI from outside India, मतलब दोनों तरफ अमेंडमेंट कर दिया। सर्विसेज बाय आरबीआई था जो अपन ने किया ना वहां पे, वो टैक्सेबल है। अभी सर्विस टू आरबीआई में ये एक ही एग्जाम था, बट अभी इसको भी हटा दिया, मतलब आरबीआई को जो भी सर्विस मिलेगा बाहर से मिलेगा तो भी टैक्स आएगा। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट क्लेरिफिकेशन है, आ, ये हेल्थ केयर सर्विस का ही पार्ट है, this is a part of health care service only. जो आईवीएफ सेंटर होते हैं ना, है ना, अभी आईवीएफ सेंटर के आपको पता है कि जहाँ पे आ, क्या होता है कि बेबी बॉर्न नहीं हो रहा है, there is some problem with either husband और mother, there are some medical issues and because of which उनको बेबी नहीं हो रहा है, डिफिकल्ट हो रहा है, कुछ मेडिकल इश्यूज आ रहे हैं, तो बाय डूइंग आईवीएफ बेबी को जन्म दिया जाता है। ये बहुत लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, आपको पता ही रहेगा। तो क्वेश्चन था कि हेल्थ केयर सेक्टर में आता है कि नहीं आता है, क्योंकि अगर ये हेल्थ केयर सेक्टर में है तो GST नहीं आएगा। बट अभी गवर्नमेंट ने बोला कि यस ये हेल्थ केयर सेक्टर में आएगा एंड एग्जेम्प्ट होगा। सो आईवीएफ का जो है फर्टिलिटी सेंटर जो होता है, टीवी पे देखो ऐड आता है, तो जिन लोगों को बेबी बॉर्न करने में डिफिकल्ट हो रही है, कुछ मेडिकल इश्यूज आ रहे हैं, तो they go to the fertility centre and by doing some, अपने को अगेन अपन डॉक्टर नहीं है तो अपने को बस कट टू कट पढ़ना है, है ना, ज़्यादा डीप में मत जाओ कि क्या होता है, है ना।
हाँ, नाउ इशू नंबर 2, ज्यादा सोचेंगे तो ऐसा ना कि अपने साथ ही ऐसा हो जाए, तो ज्यादा सोचना मत। Applicability of GST on tickets of private fare use for passenger transportation. तो जो पहले पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए था, देखो क्या था पहले, transportation of passenger by public transport, है ना। पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है other than predominantly meant for tourism in a vessel between places located India exempt था। मतलब अगर आप वेसल से जा रहे हैं, समुद्र में से जा रहे हैं, एज अ पब्लिक ट्रांसपोर्ट जा रहे हैं, अदर देन टूरिज्म जा रहे हैं। मैंने अंडमान निकोबार का एग्जाम्पल दिया था, यानी कि जहाँ से शिप में से जाना पड़ता है, वहां पे जो लोग रहते हैं उनको भी शिप से जाना पड़ता है, तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट था, तो उस पर GST नहीं आता। अभी जो प्राइवेट फेरी है उनको भी एग्जम्पशन दे दिया है। It is clarified that this exemption would apply to ticket purchase for transportation from one point to another, irrespective whether ferry is owned by, operated by private sector enterprise or PSU. मतलब वो गवर्नमेंट का हो या प्राइवेट हो, फेरी किसी का भी हो, बस वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट होना चाहिए, अदर देन टूरिज्म होना चाहिए, तो एग्जम्पशन सबको मिलेगा। ठीक है। देन अभी और एक इशू हुआ था, clarification number 3, where hiring of vehicle by firm for transportation of their employee to and from work is exempt under 15B. क्योंकि एक देखो एंट्री नंबर 15 में था transportation of passenger by non AC contract exempt है, तो क्वेश्चन अराइज हुआ कि जो बड़े-बड़े कंपनीज है वो भी उनके एम्प्लॉय के लिए बसेस हायर करते हैं, और बसेस हायर करके क्या करते हैं वो लोग, वो एम्प्लॉय को ले जाते हैं, है ना, घर से पिक करते हैं और यहाँ पे छोड़ते हैं। तो क्वेश्चन है ये दोनों सेम मानना है या नहीं मानना है, क्योंकि transportation of passenger by non AC contract carriage exempt है। तो देखो क्या दिया, it is clarified that exemption would apply to passenger transportation service by non-AC contract carriage where according to explanatory notes transportation takes place over predetermined route on a predetermined schedule. हाँ, मतलब जब नॉन एसी कॉन्ट्रैक्ट कैरेज अपन जाते हैं, मैंने एग्जाम्पल दिया था, वो बस 6 बजे निकलती है, 11 बजे पहुंचती है, उसका रूट फिक्स होता है, सब कुछ फिक्स होता है, तब उसको ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर सर्विस मानेंगे। एंड अगर वो नॉन एसी तो GST नहीं आएगा। लेकिन अगर ये प्रीडिटरमाइंड रूट नहीं है, कंपनी ने बस हायर की है, वो कभी भी एम्प्लॉय को लेने जाती है, कभी भी ड्रॉप करती है उसको, तो फिर GST आएगा। The exemption shall not be applicable where contract carriage is hired for a period of time, मतलब कंपनी ने बस ही रेंट पे लिया है, during which contract carriage is as a disposal of the recipient, मतलब कंपनी के पास बस है, वो जैसे चाहे वैसे यूज कर सकता है। They are free to decide उसका रूट क्या है, शेड्यूल क्या होगा। मतलब कंपनी ने आपसे बस ही रेंट पे लिया है 6 महीने के लिए, तो तुमको तुम्हारा बस कंपनी को रेंट पे देना है और ड्राइवर, बाकी कहाँ से कब जाना है रोज कंपनी डिसाइड करेगी, कोई फिक्स रूट नहीं है, तो उसको ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर नहीं मानेंगे और फिर उस पर GST आएगा।
Subject to condition agreement enter into with the service provider. तो एज अ सर्विस प्रोवाइडर आपके साथ एग्रीमेंट रहेगा कि आपको हमको छह महीने का बस देना है एंड हम डिसाइड करेंगे वो बस कहाँ पे जाएगा, कहाँ पे लेंगे, ठीक है। सो अगर बस ही पूरा रेंट पे लिया है और वो कंपनी डिसाइड करेगा तो फिर वो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर नहीं है, क्योंकि वहाँ पे कोई प्री डिफाइंड रूट नहीं है। वो वर्ड क्या है, प्री डिफाइंड रूट। तो ये एग्जाम में आ सकता है। Then applicability of GST on application fee charge for the entrance fee for issue of eligible certificate for admission और issue of migration certificate by education institution. ये अपन ने पढ़ा था एजुकेशन सेक्टर में कि आप अगर किसी एजुकेशन इंस्टीट्यूट में जाते हो, उनका एक एंट्रेंस एग्जाम रहता है और उसका फीस पे भी GST नहीं आएगा, ऐसा अपन ने पढ़ा था। अभी इससे रिलेटेड इशू अराइज हुआ है, देखो क्या बोला है, ये जो पैसा लिया है for issue of eligible certificate for admission और issue of migration certificate by education institution, मतलब काफी सारे इंस्टीट्यूशन आपको एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट देते हैं ताकि आपको कहीं पे एडमिशन मिलेगा, या माइग्रेशन सर्टिफिकेट देते हैं, है ना, अगर आपको यूनिवर्सिटी चेंज कर रहे हो तो। तो क्वेश्चन है उस पर GST आएगा क्या, क्योंकि ये भी एडमिशन से रिलेटेड है और अपन ने एजुकेशन सेक्टर में पढ़ा था कि एडमिशन लेने का कोई भी सर्विस है तो उस पर GST नहीं आएगा। तो इसका क्लेरिफिकेशन देखो, it is clarified that any amount of fees charge from prospective students for entrance और एडमिशन और for issue of eligible certificate to them in the process of their entrance admission as well as fee charge for issue of migration certificate by education institution to the living or ex student, ये एग्जेम्प्ट है। मतलब एग्जिस्टिंग स्टूडेंट हो या कोई भी स्टूडेंट हो, नो GST. तो ये जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट आप दे रहे हैं या कोई दूसरा सर्टिफिकेट दे रहे हैं एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट, ताकि आपको ये पे एडमिशन मिले, तो उस पे जो पैसा लिया जाएगा वो भी एजुकेशन सर्विस का ही पार्ट माना जाएगा और उस पे भी GST नहीं आएगा। Next, whether additional toll fees collected in the form of higher toll charges from vehicle not having FASTag is exempt from GST. अभी आपने पढ़ा रहेगा, काफी हर एक स्टेट में अलग-अलग रूल है, बट मोस्टली महाराष्ट्र में ऐसे रूल है कि अगर आपके पास फास्टैग नहीं रहेगा तो डबल टोल लिया जाता है, है ना। वो जो भी परसेंटेज है वो गवर्नमेंट डिसाइड करती है। तो क्वेश्चन है जो एडिशनल अमाउंट लेंगे, अच्छा टोल पे तो GST है, अभी एडिशनल अमाउंट पे GST आएगा कि नहीं आएगा, बोलो क्या है? तो टोल पे GST है क्या नहीं? टोल एग्जेम्प्ट है, है ना। टोल में दूसरे वाले में अमेंडमेंट हुआ है, नॉर्मल टोल चार्जेस पे GST नहीं। So it is clarified that additional fee collected in the form of higher toll charges from vehicle not having FASTag is essentially payment of toll for allowing access to road or bridge to such vehicle and may be given same treatment as given to toll charges, and वो भी क्या रहेगा, exempt रहेगा।
Next issue number 6, applicability of GST on payment of honorarium to guest anchor. अ, जैसे आपके कॉलेज में कभी-कभी बाहर के स्पीकर आते हैं, मैं भी एज अ गेस्ट स्पीकर करके जाता था। तो एज अ गेस्ट स्पीकर करके जब हम जाते थे तो क्वेश्चन था कि उस पर GST आएगा कि नहीं आएगा। देखो क्या ये है, It's clarified that supply of all goods service taxable unless they are exempt. The service provided by guest anchor in lieu of honorarium attract GST liability subject to registration requirement as per the provision of law. See, मतलब जो गेस्ट एंकर जाते हैं जिनको ऑनरेरियम दिया जाता है, महीने में एक बार आएगा या साल में कभी कभी आते हैं, तो उस पर GST आएगा क्या? आएगा। विजिटिंग फैकल्टी की बात नहीं हो रही है, जो विजिटिंग फैकल्टी आते हैं तो उन पे तो आएगा ही। ये गेस्ट है, छह महीने में एक बार आएँगे, हाँ, तो उस पर GST आएगा, बस सब्जेक्ट टू क्या है, registration requirement as per the law. तो गेस्ट के पास GST का नंबर होना चाहिए, है ना, क्योंकि गेस्ट अपने को सर्विस दे रहा है ना, तो बिल कौन बना के देगा, गेस्ट। तो गेस्ट के पास अगर GST नंबर है तो GST आएगा, नहीं है तो फिर नहीं आएगा। Issue number 7, renting of vehicle to state transport undertaking and local authority. अपन ने पढ़ा था कि अगर हम बसेस है ना स्टेट अथॉरिटी को रेंट पे दे रहे हैं, किनको, महाराष्ट्र स्टेट कॉर्पोरेशन मैंने कहा था क्लास में, एमएसआरटीसी, आपके स्टेट में जो भी है उनको अगर बसेस रेंट पे दे रहे हैं तो GST नहीं आता। It is clarified that expression giving on hire includes renting of vehicle also. Accordingly, service where said where the said vehicle are rented or given on hire to state transport undertaking, local authority are eligible respective whether such vehicle run on routes timing decided by state transport or local authority. तो अब उसको रेंट मानो या हायर मानो, एंड हायर मतलब कुछ समय के लिए दिया है, रेंट मतलब परमानेंटली दिया है, दो चार महीने के लिए दिया है। तो आप रेंटिंग करो या हायर करो, दोनों केस में गवर्नमेंट ने एग्जम्पशन दे दिया है। तो आप आपके बसेस गवर्नमेंट को, लोकल अथॉरिटी को रेंट पे दो या हायर पे दो। पहले रेंटिंग था, उन्होंने बोला कि हायर भी इसमें कवर्ड होगा। Next, next clarification regarding applicable GST on sanitization and conservancy services supplied to army and other central state departments. ये कुछ काम का नहीं है, ये छोड़ दो, ठीक है, ये भी छोड़ दो, कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। लास्ट के तीन मत पढ़ना, पहले, पहले सात पढ़ लेना, ठीक है। चलो now debit note credit note.
चलो देखते क्या अभी। Rule 46 prescribe particulars of tax invoice, newly inserted clause S to said rule with effect from 5/7/22 provide that tax invoice shall have a declaration below that invoice is not required to be issued in the manner specified under rule 48। मतलब आपको ये डिक्लेरेशन देना है। अच्छा, अपन ने पढ़ा था ये, याद है लिस्ट कि इन लोगों को ई इनवॉइसिंग की जरूरत नहीं है, है ना, इन लोगों को ई इनवॉइस देने की जरूरत नहीं है। Government department, local authority, SEZ, bank, financial institution, GTA, multiplexes, correct ना। तो इन लोगों के लिए लाया है, क्या लाया है, क्या बोला इन लोगों के लिए, ठीक है, इनको इनवॉइस देने की जरूरत नहीं है, उनको एक डिक्लेरेशन देना है बस। उनको इनवॉइस में क्या देना है, डिक्लेरेशन देना है बस, बाकी कुछ भी नहीं है। In all cases where invoice is issued other than manner under rule 48(4, मतलब इनवॉइस इशू नहीं कर रहे ना वो, by tax payer having aggregate turnover any preceding financial exceed 10 crore. ये पहले 20 था, अभी कितना हो गया, 10 करोड़ बस। तो यही दिया है कि उनको बस वो डिक्लेरेशन देना है कि हमको ई इनवॉइस की जरूरत नहीं है, और ये 20 का कितना हो गया, 10 करोड़ हुआ है। ये मैंने आपको लेक्चर में बताया था। तो बस इन लोगों को अभी डिक्लेरेशन देना है कि हमको इनवॉइस इशू करने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही छोटा सा अमेंडमेंट हुआ है। Then, uh, debit note credit note में जो टाइम लिमिट था, जो था कि अच्छा डेबिट नोट क्रेडिट नोट में इशू कब करते हैं नॉर्मली, जिस महीने में इवेंट हुआ है उस महीने में इशू करते हैं, या काफी बार कुछ एडजस्टमेंट ईयर एंड के बाद ही किए जाते हैं। तो डेबिट नोट क्रेडिट नोट बाद में भी दिया जा सकता है, यस ये बाद में भी दिया जाएगा। सब बाद में कब दिया जाएगा, तो ये था अगले साल का थर्टीएथ सितंबर और थर्टी फर्स्ट दिसंबर विच एवर इज अगले साल का सितंबर का जो रिटर्न है वो, या इकतीस दिसंबर विच एवर इज अर्लियर था। तो देखो एग्जिस्टिंग प्रोविजन क्या है, any registered person who issue credit note in relation to supply of goods service both shall declare details of such debit note credit note for the month but not later than, मतलब उस महीने में देना है, बाद में दिया तो ही चलेगा। कब, September ending, September following the end of financial year to which supply was made and date of filing annual return whichever is earlier. मतलब जैसे अपना फाइनेंशियल ईयर 22-23 है, करेक्ट ना, तो हम डेबिट नोट कब तक देख सकते हैं, 30 सितंबर 2023 का जो अपन रिटर्न फाइल करेंगे, ऑब्वियसली कब करेंगे, 20 अक्टूबर। और एनुअल रिटर्न का लास्ट डेट क्या होता है, 31 दिसंबर, विच एवर इज अर्लियर, है ना, ये अपन ने पढ़ा था। अभी उस गवर्नमेंट ने चेंज किया क्या आफ्टर अमेंडमेंट, अब ये इसके जगह क्या लाया गया, 30 नवंबर लाया गया, बस उतना सा चेंज है। तो जो अभी सितंबर तक मौका मिलता था अभी कब तक मिलेगा, 30 नवंबर। और एनुअल रिटर्न का डेट विच एवर इज अर्लियर, इसमें जो जल्दी है उसमें आपको मिल जाएगा, whichever is earlier, whichever is earlier. Is this clear? ये छोटा सा अमेंडमेंट हुआ है। देखो, any registered person issue credit note in relation to supply of goods service both shall declare details of such credit note in the return for the month during which credit note has been issued. हाँ, मतलब जिस महीने में डेबिट नोट क्रेडिट इशू हुआ है, एक तो उसी महीने में करो, बट नॉट लेटर देन, बाद में कब करना है, the thirtieth day of the November following the end of financial year. तो जिस फाइनेंशियल ईयर का डेबिट नोट क्रेडिट नोट है वो खत्म होने के बाद 30 नवंबर in which supply was made और date of filing relevant annual return whichever is earlier and accordingly आपका टैक्स लायबिलिटी एडजस्ट होगा। ये तो कॉमन पॉइंट है। सी जब भी debit note credit note issue होगा तो ITC में इंपैक्ट आएगा कि नहीं आएगा, तो वही बोला है अकॉर्डिंगली आपको टैक्स लायबिलिटी क्या करना है, एडजस्ट करके लेना है। देन, uh, रिटर्न ना, चैप्टर 10 रिटर्न में एक छोटा सा अमेंडमेंट हुआ है, बस यहाँ पे वर्ड डाला गया है रिस्ट्रिक्शन, बाकी कुछ भी नहीं है। Existing provision and provision amended by the act, तो यहाँ पे एक वर्ड लाया गया रिस्ट्रिक्शंस। तो सेक्शन 37 क्या था बताओ, रिटर्न ऑफ आउटवर्ड सप्लाई। तो every registered person other than ISD, NRTP, person paying tax under composition scheme, TDS and TCS, ये लोग छोड़ के, ये पांच लोगों के लिए जीएसटीआर 1 नहीं है, उनके लिए अलग रिटर्न है। तो ये पांच छोड़ के कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन हो तो क्या बोला था, shall furnish electronically in such form in such manner as may be prescribed. तो पहले आप रिटर्न भर सकते थे, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं, बट अभी गवर्नमेंट चाहती है तो उस पर रिस्ट्रिक्शन डाल सकती है, बस इतना वर्ड ऐड किया है। इलेक्ट्रॉनिक के बाद एक वर्ड ऐड किया यहां से, बस ये यहाँ पे उन्होंने ऐड कर दिया। तो ये सब्जेक्ट टू मतलब क्या, अभी भी आप रिटर्न फाइल कर सकते हैं, बट अगर गवर्नमेंट चाहता है तो रिस्ट्रिक्शन डाल सकता है, बाकी सब कुछ सेम है, है ना। क्योंकि पहले अगर रिस्ट्रिक्शन डालते थे तो लोग बोलते थे कि लॉ में नहीं लिखा, आप रिस्ट्रिक्शन कैसे डाल रहे हो। तो अब उन्होंने लॉ में लिख दिया कि अगर हम चाहते हैं तो हम रिस्ट्रिक्शन डाल सकते हैं। और ये कुछ काम का नहीं, हटा दिया। ये पहले था 11 टू 15 आप कुछ नहीं कर पाओगे ना, इसको हटा दिया क्योंकि अभी जीएसटीआर 2 हट गया तो इसकी जरूरत ही नहीं है, तो इसको भी हटा दिया, बाकी सब सेम ही है।
तो section 37 is amended, provide for prescribing condition restriction for furnishing details of outward supply for the communication of the details of such outward supply to concerned recipient. हाँ, मतलब अभी देखो लॉजिकली बताऊं, 37 क्या है, रिटर्न ऑफ आउटवर्ड सप्लाई। अभी मेरे ऊपर अगर रिस्ट्रिक्शन आता है तो नेचुरली सामने लोगों को क्रेडिट मिलेगा क्या? नहीं, क्योंकि जब तक मैं रिटर्न फाइल नहीं करूंगा तो सामने को क्रेडिट नहीं मिलेगा, करेक्ट ना। तो इसलिए उसका कम्युनिकेशन होगा कंसर्न रिसिपिएंट को कि मेरे ऊपर रिस्ट्रिक्शन डाला गया है। Two way, do away with the two way communication, इसको छोड़ दो, टू वे कम्युनिकेशन की जरूरत नहीं है, बस इतना ही ध्यान रखना है। एंड यहाँ पे भी टाइम लिमिट कितना कर दिया, 30 नवंबर कर दिया है। तो अपना, अपने जो सितंबर पढ़ा था 16/4 देखो सेक्शन था, वो भी 30 नवंबर हो गया है। ये कुछ काम का नहीं है ये, क्योंकि अभी GST 2 हट गया तो करस्पॉन्डिंग सभी अमेंडमेंट्स हट गए उसके, ये हट गया है। सेक्शन बस 42 43 हटा दिया, यहाँ पे था पहले वो, तो उसको यहाँ से हटा दिया है। ये यहाँ पे क्या था, वो सामने वाले को कम्युनिकेशन करना था, है ना, कि पहले क्या था जब GST आया था ना तो मैंने return of outward supply file किया तो आपको स्कोप था चेंजेस करने का, बट अभी वो स्कोप खत्म हो गया। मैंने एक बार रिटर्न फाइल कर दिया, मेरे से मिस्टेक हो गई तो आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, आप उसको चेंज नहीं कर सकते, इसलिए पॉइंट की कुछ जरूरत नहीं थी। मैंने लेक्चर में भी कहा था इस पॉइंट का कुछ रिलेवेंस नहीं है, 11 टू 15 में आप चेंज कर सकते हैं, इसका कुछ मतलब ही नहीं है, तो इसलिए उसको हटा दिया। बाकी आप, आप, आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। 42 43 जो कॉन्सेप्ट था मिसमैच, वो गवर्नमेंट लाने वाली थी, बट गवर्नमेंट ने खुद हटा दिया, तो ये भी यहाँ से हट गया। तो बस 37 में बस आपको कट करना है, और ये चीजें मैंने क्लास में पढ़ाई भी नहीं है। एंड नाउ 37(4 में वही बोला है कि हम अगर चाहते हैं तो आपके, ये नहीं था, ये लाया गया, हम आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन डाल सकते हैं। A registered person shall not be allowed to furnish details of outward supply under subsection 1 for a tax period if the details of outward supply for any of the previous tax period has not been furnished by him. तो किसी पहले टैक्स पीरियड का रिटर्न फाइल नहीं किया तो ये भी नहीं कर सकते। Provide that government on the recommendation of council by notification subject to such condition and restriction as may be specified allow registered person to furnish details of outward supply under subsection 1 even if he has not furnished detail of outward supply for one or more tax period. मतलब अपन ने क्लास में पढ़ा था कि अगर आपने पुराना रिटर्न फाइल नहीं किए तो लेटेस्ट रिटर्न आप फाइल नहीं कर सकते, लेकिन ये एक्सेप्शन है। क्या बोला है? बट ये गवर्नमेंट बताएगा कि कौन से पर्सन के लिए किया जाएगा, है ना। अलाउ रजिस्टर पर्सन और any class of register person कि वो उन्होंने अगर पहले रिटर्न फाइल नहीं भी किया है, पहले रिटर्न फाइल नहीं भी किया तो भी उनको अलाउ किया जाएगा।
देखो अभी एक एग्जाम्पल दिया है, अपन ने पढ़ा था कि अगर आप मंथली स्कीम में हो तो shall not be allowed to furnish details of outward supply. कब? अगर उसने लास्ट मंथ का थ्री बी फाइल नहीं किया है तो इस साल इस महीने का रिटर्न फाइल नहीं कर दे देते थे। एंड क्यूआरएमपी स्कीम में भी वही है। तो इस पे ऊपर तो ये मैंने एग्जाम्पल दिया कि क्या अभी है कि पुराना रिटर्न अगर थ्री बी फाइल नहीं किया है तो मैं G S T R one file नहीं कर सकता हूँ। बट ऊपर का पॉइंट क्या बोलता है कि गवर्नमेंट अगर चाहता है तो अपने वन और मोर टैक्स पीरियड पहले का अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं भी किया है तो भी वो आपको अलाउ कर सकते हैं। तो इस पे एज सच एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा, ये जस्ट आपको पढ़ के गो थ्रू करना है, ठीक है। तो अपन यहाँ पे करते हैं एंड बाकी का पार्ट अपन लास्ट लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक आप एक बार देख लो, remaining will complete in next lecture. Thank you so much.